नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
जवाहर नवोदय विद्यालय कक्षा छः की प्रवेश परीक्षा का परिणाम जारी। नवोदय विद्यालय समिति ने जवाहर नवोदय विद्यालय की कक्षा छः की प्रवेश परीक्षा का परिणाम जारी कर दिया है। छात्र जवाहर नवोदय विद्यालय की आधिकारिक website Navodaya dot G O V dot in पर जाकर अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। सबसे पहले जवाहर नवोदय विद्यालय की आधिकारिक website Navodaya dot G O V dot in पर जाएं, फिर J N V S T class छः एडमिशन टेस्ट 2023 के लिंक पर क्लिक करें। वहीं रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ डालें। सबमिट करने पर रिजल्ट सामने आ जाएगा। इसकी एक हार्ड कॉपी निकाल कर अपने पास रख ले। बता दें कि जवाहर नवोदय विद्यालय सिलेक्शन टेस्ट का आयोजन 29 अप्रैल 2023 को किया गया था। नवोदय विद्यालय समिति ने बताया है कि चयनित अभ्यर्थियों को एडमिशन लेने के दौरान नवोदय विद्यालय की समिति द्वारा निर्धारित सभी संबंधित ओरिजिनल सर्टिफिकेट दिखाने होंगे। वहीं सर्टिफिकेट के सत्यापन के बाद विद्यार्थियों का एडमिशन किया जाएगा। Jharkhand में वज्रपात से 27 लोगों की मौत। Jharkhand में मानसून आने के साथ ही आसमानी कहर का खतरा भी बढ़ गया है। एक तरफ मानसून के आगमन से लोगों को गर्मी से राहत मिली है, तो दूसरी तरफ राज्य में वज्रपात से लोग अपनी जान भी गंवा रहे हैं। बता दें कि पूरे राज्य में दो दिनों के अंदर 20 और 21 जून को वज्रपात से कुल 27 लोगों की मौत हो गई। मंगलवार को राज्य के अलग अलग हिस्सों में हुई वज्रपात की घटना में 16 लोगों की मौत हो गई, जबकि बुधवार को 11 लोगों की मौत हो गई है, जबकि कई लोग घायल भी हुए हैं। बता दें कि 21 जून बुधवार की Jharkhand के अलग अलग जिलों से वज्रपात से कुल 11 लोगों की मौत हुई, जिसमें लातेहार के बालूमाथ निवासी राजो देवी की मौत हो गई है। Jharkhand के गांव की सड़कें होगी चकाचक। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने राज्य के विभिन्न गांवों की 15,000 किलोमीटर लंबी सड़कों के पुनर्निर्माण में तेजी लाने के लिए अधिकारियों को निर्देश दिए हैं। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने ग्रामीण विकास विभाग के द्वारा संचालित सड़कों के निर्माण कार्य की प्रगति की समीक्षा की। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने राज्य में 15,000 किलोमीटर सड़क के पुनर्निर्माण कार्य में तेजी लाने का निर्देश दिया। उन्होंने एक वर्ष के अंदर इसे पूरा करने का निर्देश दिया है। इसके अलावा कम जनसंख्या वाले गांव में अप्रोच रोड बनाने को कहा है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने अधिकारियों को कहा है कि राज्य में जहां भी जर्जर पुल पुलिया है उनकी प्राथमिकता के आधार पर मरम्मती की जाए। इसके अलावा वैसे सड़क जो महत्वपूर्ण संस्थान खासकर प्रखंड मुख्यालय, सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र, railway station, bus depot, college, school, panchayat कार्यालय, हॉट बाजार, स्वास्थ्य उपकेंद्र जैसे जगहों को जोड़ता है, वैसे सड़कों के निर्माण कार्य में तेजी लाया जाए।
पटना में विपक्षी दलों की बैठक में शामिल होंगे Cm Hemant. Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन 23 जून शुक्रवार को बिहार की राजधानी पटना में सीएम नीतीश कुमार द्वारा बुलाई गई विपक्षी दलों की बैठक में शामिल होंगे। सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा के केंद्रीय महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ने इसकी पुष्टि की है। सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि मुख्यमंत्री का जाना तय है। गौरतलब है कि कल पटना में विपक्षी दलों की इस बैठक में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के अलावा पूर्व कांग्रेस सांसद राहुल गांधी, कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, सपा सुप्रीमो अखिलेश यादव, एनसी के फारूक अब्दुल्ला, पीडीपी के महबूबा मुफ्ती, पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी, दिल्ली के सीएम सह आप के राष्ट्रीय संयोजक अरविंद केजरीवाल और एनसीपी के शरद पवार भी शामिल होंगे। Jharkhand के 42 प्रतिशत पंजीकृत किसानों को ही मिलता है पीएम किसान का लाभ। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना का लाभ Jharkhand के केवल बयालीस फीसदी पंजीकृत लोग ही उठा पाते हैं। जी हां, बता दें केंद्र सरकार से फंडिंग वाली इस केंद्रीय योजना की शुरुआत साल 2018 में की गई थी। ऐसे में Jharkhand की अगर आसपास के राज्यों से तुलना की जाए तो बिहार, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा और छत्तीसगढ़ में फंडिंग मिलने वाले लाभुकों की संख्या सबसे कम Jharkhand का ही है। बिहार के करीब छियासी लाख लोगों ने इस योजना के तहत अपना पंजीकरण कराया है, जिसमें से चौहत्तर लाख से अधिक लोगों को फंडिंग मिल रही है। वहीं ऐसे में बिहार राज्य में फंडिंग मिलने का दर करीब छियासी प्रतिशत है। वहीं उत्तर प्रदेश के कुल करीब तीन करोड़ पंजीकृत लोगों में से दो करोड़ लोगों को फंडिंग मिलती है। इसी के साथ यूपी का भी दर भी पैंसठ फीसदी के करीब है। बात करें पश्चिम बंगाल की तो यहाँ भी तिरपन लाख उनचालीस हज़ार चार सौ उनचास लोगों में से तैंतालीस लाख अस्सी हज़ार एक सौ अंठानवे लोगों को इसका लाभ मिलता है, जबकि Jharkhand में इकतीस लाख दो हज़ार दो सौ पच्चीस लोगों में से तेरह लाख एक हज़ार एक सौ उनचालीस लाभार्थी यानी कि कुल बयालीस प्रतिशत को ही लाभ मिलता है। गिरिडीह में दूधमुही बच्ची को मां ने कुएं में फेंका। गिरिडीह के गांवा प्रखंड के तराई गांव की एक महिला ने मानवता को शर्मसार कर देने वाली घटना को अंजाम दिया है। बता दें, बुधवार दोपहर महिला ने स्वयं अपनी दूधमुही बच्ची को जिंदा ही कुआं में डाल दिया और इसके बाद पैदल ही अपने मायके के लिए निकल गई। इस घटना में बच्ची की मौत हो गई है। बच्ची के शव को कुएं से निकालकर पुलिस ने जब्त कर लिया है। महिला को भी गिरफ्तार कर लिया गया। बता दें, तराई निवासी अनुज यादव दिल्ली में काम करता है, जबकि उसकी मां व पत्नी पपला देवी व दूधमुही बच्ची तराई में ही रहती थी। कुछ दिनों पूर्व अनुज की मां की मौत हो गई। इस घटना के बाद अनुज की पत्नी पपला देवी और सात माह की बेटी घर में बच गए। दोनों साथ में रहते थे। गिरिडीह में गरजे जेपी नड्डा। गिरिडीह के झंडा मैदान में आज भाजपा की ओर से आहूत विशाल जनसभा को संबोधित करते हुए पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने सबसे पहले हाथ हिलाकर कार्यकर्ताओं का अभिनंदन किया।
इस मौके पर उनके साथ प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश, पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी, रघुवर दास, केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री अन्नपूर्णा देवी मौजूद रहे। वहीं जेपी नड्डा ने भारत माता की जय जय जोहार से अपना संबोधन शुरू किया है। बता दें, सभा को संबोधित करने से पहले उन्होंने जैन धर्म के महान सप्त पारसनाथ को नमन किया और कहा है कि भगवान बिरसा मुंडा को नमन कर अपनी बात प्रारंभ करता हूँ। उन्होंने सिद्धो कान्हो, नीलांबर पीताम्बर, बुद्धू भगत, तिलका मांझी को भी नमन किया। अध्यक्ष ने कहा, मैं यहाँ मोदी के नेतृत्व वाली सरकार के सेवा सुशासन की बात करने आया हूँ। हमारे पीएम बोलते हैं तो दुनिया सुनती है। Jharkhand में तिरपन हजार बच्चे नहीं जाते स्कूल। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के आंकड़े के अनुसार Jharkhand में आउट ऑफ स्कूल वाले बच्चों की कुल संख्या तिरपन हज़ार दो सौ सैंतालीस है। इसमें संथाल परगना में आउट ऑफ स्कूल बच्चों की संख्या पचास फीसदी से ज़्यादा है। देवघर सहित संथाल परगना के सभी छः जिलों में आउट ऑफ स्कूल बच्चों की संख्या अट्ठाईस हज़ार सात सौ पचपन है। इनमें छः से चौदह वर्ष के आयु वर्ग के इक्कीस हज़ार आठ सौ पाँच बच्चों का प्रारंभिक एवं अठारह वर्ष तक के आयु वर्ग के उनहत्तर सौ पचास बच्चों का सेकेंडरी स्कूलों में नामांकन नए शैक्षणिक सत्र में स्कूल रूलर 2023 अभियान के तहत किया जाएगा। श्रावणी मेले के दौरान नगर निगम क्षेत्र में शराब की बिक्री पर रोक। राजकीय श्रावणी मेला 2023 के दौरान श्रद्धालुओं की सुविधा को लेकर एसडीओ दीपांकर चौधरी की अध्यक्षता में सूचना भवन के सभागार में होटल व धर्मशाला संचालकों के साथ बैठक हुई। उन्होंने होटल धर्मशालाओं के संचालकों को मेले के दौरान अपने प्रतिष्ठानों में सफाई की व्यवस्था और सीसीटीवी कैमरे दुरुस्त रखने, होटल के रेट चार्ज को प्रदर्शित करने एवं होटल में फूड सेफ्टी से जुड़े सभी मानकों के अनुपालन का निर्देश दिया। एसडीओ ने पहचान पत्र निर्गत करने, पार्किंग से जुड़ी व्यवस्था को बेहतरीन करने, होटल के सामने पार्किंग कराए या जमा की समस्या उत्पन्न होने पर कड़ी कार्रवाई करने और होटल में ठहरने वाले सभी लोगों की डिटेल और आईडी सही तरीके से रजिस्टर में अंकित करने की बात कही है। ग्यारह अगस्त को चलेगी रांची तीर्थ यात्रा स्पेशल ट्रेन। आईआरसीटीसी देखो अपना देश के तहत भारत गौरव ट्रेन की शुरुआत कर रही है। ट्रेन हावड़ा से 11 अगस्त को खुलेगी, जो भारतीय रेलवे इस पर लगभग तैंतीस प्रतिशत का किराया दे रहा है। यह जानकारी पूर्व क्षेत्र कोलकाता के एरिया मैनेजर जुबराज मिंज, मधुबंती राय, ज्योति कुमारी, मुकेश प्रसाद, निखिल प्रसाद ने दी है। उन्होंने बताया है कि यह ट्रेन भ्रमण कराते हुए 21 अगस्त को वापस लौटेगी। ट्रेन 12 अगस्त को सुबह रांची पहुंचेगी। बता दें, गाड़ी संख्या अठारह छः सौ पैंतीस, अठारह छः सौ छत्तीस रांची सासाराम रांची एक्सप्रेस 24 जून से नबीनगर रोड स्टेशन पर प्रायोगिक तौर पर रुकेगी। वहीं रांची से खुलने वाली गाड़ी संख्या अठारह छः सौ पैंतीस रांची सासाराम एक्सप्रेस तेईस बजे नबीनगर रोड स्टेशन पहुंचेगी व तेईस बजकर दो मिनट पर प्रस्थान करेगी।
पश्चिमी सिंहभूम में सूरज उगते ही घरों की दीवारों पर दिखने लग रही है सरना झंडा की तस्वीर। पश्चिमी सिंहभूम जिला के मनोहरपुर प्रखंड अंतर्गत विभिन्न गांवों में सरना धर्म वालों के घरों के अंदर सरना झंडा का प्रतिबिंब नजर आने लगा है। घरों की दीवारों पर लहराता सरना झंडा का चलचित्र जैसा प्रतिबिंब देखने जाने से लोगों की सरना धर्म के प्रति आस्था और भी बढ़ गई। बता दें, प्रतिदिन दर्जनों घरों की दीवार, जमीन व छप्पर में रंगीन सरना झंडा लहराते हुए देखा जा रहा है। लोगों ने दर्शन के साथ साथ पूजा अर्चना करना भी शुरू कर दिया है। सरना झंडा दर्शन व पूजा स्थल पे सरना समाज के लोग, खासकर महिलाएं, पूजा के साथ चढ़ावा भी भेंट कर रही है। पानी संकट को लेकर भाजपा की हाहाकार यात्रा। राजधानी में गहराए पानी संकट को लेकर भाजपा ने आज गुरुवार को हाहाकार यात्रा निकाली है। इसके तहत भाजपा ने डोरंडा स्थित पीएचडी कार्यालय का घेराव किया। भाजपा के सांसद संजय सेठ, विधायक सीपी सिंह, नवीन जायसवाल और समीर लाल समेत बड़ी संख्या में पार्टी के नेता और कार्यकर्ता स्थानीय महिलाओं के साथ पीएचडी कार्यालय पहुंचे और कार्यालय के अंदर धरने पर बैठ गए। धन्यवाद।